Hello everyone, welcome to abhimanu IAS and I also welcome you to Abhyas 2.0. I am Sarthak, senior faculty at abhimanu IAS. Abhyas 2.0 हमारा एक इनिशिएटिव है फॉर HCS Prelims. एक्सक्लूसिवली यहाँ पर HCS Prelims से रिलेटेड सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस MCQ फॉर्म में आपके साथ आपको प्रेजेंट किए जाएंगे और आपके साथ प्रैक्टिस की जाएगी। और स्टार्टिंग हम कर रहे हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से, बिकॉज प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं एंड उसकी इंपॉर्टेंस जितनी बताई जाए उतनी कम है। सबसे पहला आपका काम, जब भी कोई टास्क, कोई भी एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर करो, सबसे पहले आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज करना जरूर बनता है और जितनी बार करोगे उतना कम है, right. So with this let's start our video. आज अपना लेक्चर है पहला इकोनॉमिक्स का। तो आज हम इकोनॉमिक्स से के रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आए हुए हैं अपने HCS Prelims के अंदर, आज हम उनको एक बार टैकल करेंगे, right. So let's start. First question, before the inception Before the inception of the five-year plan in India, which of these plans were in existence? Five-year plan, हमारा five-year planning 1952 के अराउंड स्टार्ट हुआ है, right? Five-year planning, although 2017 में हमारा लास्ट five-year plan, twelfth five-year plan खत्म हो गया था। सो, तो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि फाइव ईयर प्लान 1952 से पहले भी ऑलरेडी कौन सी प्लानिंग, राइट, कौन सा प्लानिंग सिस्टम इंडिया के अंदर एग्जिस्ट करता था, राइट। सो बेसिकली इंडिपेंडेंस से पहले भी 1945, 1944 के अराउंड में बहुत सारे ऐसे प्लान आए थे, इकोनॉमिक प्लान। सो इनमें से कौन सा उसके अंदर एग्जिस्ट करता है, कौन सा करेक्ट ऑप्शन है? ऑप्शन है आपके Bharat plan, Sarvodaya plan, farmer plan और बॉम्बे प्लान। प्लानिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, राइट। यहाँ से आपको एक चीज़ दिखेगी कि प्लानिंग, इससे तो हर साल क्वेश्चन आए, इनफैक्ट 2023 तक के अंदर भी अपने फाइव ईयर प्लान से रिलेटेड क्वेश्चन आए हुए थे। तो जो टॉपिक है अपना इकोनॉमिक प्लानिंग, इसको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करने की नीड है। इकोनॉमिक प्लानिंग, इसको अच्छे से प्रिपेयर करने की नीड है। So kind do not ignore this topic. Factual है I know, but important है। क्वेश्चंस आते हैं और इनफैक्ट इजी क्वेश्चंस आएंगे, अगर आपने प्रिपेयर कर रखा होगा तो डायरेक्टली सॉल्व हो जाएंगे वो। Alright, and as far as this question is concerned, the options are 1, 2 and 3, 1 and 4, 2 and 4 या फिर 1, 2 and 4, right. And the correct question answer for this question is एक तो Sarvodaya plan and Bombay plan. So option C, right, Sarvodaya plan and Bombay plan. See in 19 Bombay plan देखते हैं पहले। बॉम्बे प्लान कब आया? 1944 के अंदर। कौन लेके आए थे? काफी सारे बिजनेसमैन थे, बड़े बड़े जो मेजर बिजनेसमैन थे अपने, like J R D Tata, G D Birla, Purushottam Das Thakur Das, Lala Shriram, Karsuti Lal Bhai and all, right. इन्होंने एक brief memorandum outlining a plan of economic development for India, right, इस पे काम किया था और जिसको शॉर्टली फेमसली बोला जाता है, जिसे रेफर्ड एज बॉम्बे प्लान। कब आया ये? 1944 में। कौन लेके आया था? बिजनेसमैन लेके आए थे कहीं सर, जो मेजर मेजर बिजनेसमैन थे। दैट इज द रीजन कि जब बॉम्बे प्लान था ये इंडस्ट्रीज ओरिएंटेड था, उसको डेवलप करने की ज़्यादा बात हुई है यहाँ पर, क्योंकि बिजनेसमैन आए तो ओरिएंटेशन वहीं पर रहता है। कोई भी ऐसा प्लान आएगा ना उस प्लान के अंदर जो ओरिएंटेशन होगी वो उसके फाउंडर्स डिसाइड करेंगे एक तरीके से कौन उसको लेके आ रहा है, तो उसी की तरफ उसकी इंक्लिनेशन ज़्यादा होगी उस प्लान की, राइट। तो यहाँ पर इंडस्ट्रियलिस्ट है, दैट इज द रीजन इंडस्ट्रीज पे ज़्यादा फोकस था इस प्लान के अंदर। ओके, नेक्स्ट, उसके बाद आता सर्वोदय प्लान। सर्वोदय प्लान कौन लेके आया था? JP Narayan, Jayaprakash Narayan design the Sarvodaya plan 1950। This plan was influenced by Vinoba Bhave's Sarvodaya idea and Gandhian plan. ये विनोबा, विनोबा भावे जी का जो सर्वोदय का आइडिया था वहां से इंस्पायर्ड था ये, उसी पे नेम आया इसका सर्वोदय प्लान और गांधीयन प्लान भी। तो बेसिकली सर्वोदय मतलब सबका भला, तो यहाँ पर जो डाउन ट्रोडन है सबको इन्वॉल्व करने की बात हो रखी है इस प्लान के अंदर, राइट। सर्वोदय मतलब सर्वोदय, सबका उदय होना, सबका भला होना। और गांधीयन प्लान जहां भी आ गया, गांधीज्म जहां भी आ गया, गांधीज्म का मतलब ही है मास इन्वॉल्वमेंट, जो नीचे से नीचे जो अपनी ग्रास रूट डेमोक्रेसी है उसको इन्वॉल्व करना, that is what Gandhism is. Gandhi ji का जहां पे नाम आए वहां पे मास की मूवमेंट, मास इन्वॉल्वमेंट हो जाएगी, अपनी ग्रास रूट डेमोक्रेसी को इन्वॉल्व करना, डेवलप करना, right. So these were the two plans. बाकी के जो दो प्लान्स हैं वो बाद में आए हैं, 5 ईयर प्लान्स के बाद में, आफ्टर इंडिपेंडेंस है। Alright, so the next question, ये एक अच्छा क्वेश्चन है जो प्रॉपर अपना कोर इकोनॉमी से क्वेश्चन आया हुआ है, जो थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग बेस्ड है, right. Reserve Bank of India raised the repo rate by 40 basis points in May 2022. Now consider the following statements. यहाँ पर जो ये डेट है ना मई 2022, ये रेलिवेंट नहीं है, अभी आपको पता लगेगा कैसे। First, repo rates are increased to control inflation. Okay. With increase in repo rates, cost of borrowing money increases. Okay. With reduction in repo rates, industries get loans at higher rates from the lender. Okay. To decrease money supply in the economy, the RBI hikes up the repo rates to encourage banks for borrowing funds. ये एक अच्छा क्वेश्चन है, right? Okay. So before attempting this question, let's see what repo rate is. Repo rate. Repo rate फटाफट देखते हैं। It is a short term loan. First of all, it is a short term loan. कौन देता है ये? RBI gives this loan to its clients. Basically commercial banks हम ले लेते हैं यहाँ पर, अपने क्लाइंट्स को शॉर्ट टर्म लोन देगा कौन? आरबीआई देगा अपने क्लाइंट्स को। लेट्स से बैंक्स उनके क्लाइंट होंगे एक बहुत बड़े शेड्यूल कमर्शियल बैंक को आरबीआई दे रहा है, बैंक्स को लोन दे रहा है, और कोलेटरल में क्या रखा जा रहा है? गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, ये गिरवी रखे जा रहे हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटी गिरवी रखे जा रहे हैं, जिसके बेसिस पे आरबीआई बैंक्स को शॉर्ट टर्म लोन देगा, राइट। सो नाउ ये हमें क्लियर हो गया कि रेपो रेट है क्या। अब रेपो रेट की वजह से मनी सप्लाई को कैसे कंट्रोल किया जाता है कि अगर मार्केट में मनी सप्लाई ज़्यादा है, मतलब inflation is on the high, तो मार्केट में अगर इन्फ्लेशन ज़्यादा है तो आरबीआई क्या चाहेगा कि इन्फ्लेशन कम हो जाए, मनी सप्लाई डिक्रीज हो जाए। So what it will do, it will increase the repo rate. Repo rate को क्या कर देंगे वो? हाइक कर देंगे, बढ़ा देंगे। उससे क्या होगा, अगर रेपो रेट इंक्रीज कर दिया, रेपो रेट इंक्रीज करने का मतलब क्या है कि जो कमर्शियल बैंक्स है इनको जो आरबीआई से लोन है वो हाई इंटरेस्ट रेट पे मिल रहा है। रेपो रेट क्या है? वही इंटरेस्ट रेट तो है जिसपे आरबीआई इसको लोन दे रहा है। तो जब शेड्यूल कमर्शियल बैंक को वो हायर इंटरेस्ट पे लोन मिलेगा तो आगे जब शेड्यूल कमर्शियल बैंक आगे जो लोन्स देंगे वो भी हायर इंटरेस्ट रेट पे देंगे अपने। जब उनको ऑलरेडी जो बैंक्स को ही जब लोन पीछे से महँगा मिल रहा है आरबीआई से, तो वहीं पैसे को वो जब आगे लोन में घुमाएँगे तो वो भी ज़्यादा इंटरेस्ट रेट चार्ज करेंगे। तो जब मार्केट के अंदर लोन्स महँगे हो जाएँगे, एक्सपेंसिव हो जाएँगे, तो लोग कम लोन लेंगे, राइट। तो obviously money supply will decrease. So in short, अगर आरबीआई को मनी सप्लाई कंट्रोल करना है, इन्फ्लेशन को डिक्रीज करना है, तो रेपो रेट को क्या करेगा, वो इंक्रीज करेगा। और वाइसी वर्सा, अगर आरबीआई को मार्केट मनी सप्लाई को इंक्रीज करना है, इन्फ्लेशन को बढ़ाना है, तो रेपो रेट को डिक्रीज करेंगे वो, राइट। सो ये सीक्वेंस होती है, आपको ये रिमेंबर करनी है। अगर आपको नहीं समझ में आया तो एंड then आप ये वाली जो टॉपिक है इसको दोबारा भी वीडियो को चला के देख सकते हैं, राइट। इसको दोबारा समझ के आपको समझ में आ जाएगा, दोबारा देख लेना, एक बार रिप्ले कर लेना। All right, so now let's come back to the question. अब यहाँ पर क्या है कि आरबीआई ने रेपो रेट को बढ़ाया है, राइट, रेपो रेट को बढ़ाया है, इस ये रेलिवेंट नहीं है, ये इनफैक्ट ये लाइन ही रेलिवेंट नहीं है। ये जो चारों स्टेटमेंट्स है ना, ये अपने आप में क्वेश्चन है कि first question, repo rates are increase to control inflation. Yes, अभी देखा हमने, तो ये स्टेटमेंट क्या है, correct. Yes, repo rates are increase to control the inflation, inflation को डिक्रीज करने के लिए होते हैं। सो दिस इज करेक्ट। अगर फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है तो बी ऑप्शन गया, सी ऑप्शन भी गया। All right, then with increase in repo rates cost of borrowing money increases. Yes, देखा ना हमने, रेपो रेट बढ़ता है तो कॉस्ट ऑफ बोरोइंग मनी मतलब जो लोन है वो महँगे हो जाते हैं, बोरो करना आपको महँगा पड़ रहा है ना, लोन लेना महँगा पड़ रहा है, इसका मतलब यही है cost of borrowing money increases. Interest rate ज्यादा चार्ज होंगे मतलब cost of borrowing money increases. Yes, this is also correct statement. Then with reduction in repo rates industry get loans at a higher rates from the repo lender. No, अगर रेपो रेट में रिडक्शन होती है तो इंडस्ट्री को सस्ता लोन मिलेगा ना, industry will get loans at lower rates from the lender. So this is an incorrect statement. To decrease money supply in the economy, the RBI hikes up repo rate to encourage banks for borrowing funds. No, the RBI discourage, अगर जब मनी सप्लाई को क्या करना था, डिक्रीज, तो RBI will hike repo rate. Yes, this is correct, but it will hike the repo rate to discourage, not to encourage, right? इस वजह से ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट। तो the correct answer is option A, 1 and 2 only, right? एक अच्छा क्वेश्चन था and I hope you understood this question. नहीं आया तो प्लीज दोबारा इसको रिप्ले करके आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीडीपी एमपी मतलब GDP at market price is the market value of all the final goods and services produced within the geographical boundary of a country in a year. First of all question आपसे क्या पूछ रहा है, ट्रू करेक्ट स्टेटमेंट पूछ रहा है, इसमें हमेशा ध्यान देना होता है। Okay, now GDP is the market value of all the final goods and services produced within the geographical boundary of a country in a year. Okay, correct statement लग रही है ये। Okay, next, if the GDP of a country is rising, the welfare may not rise as a consequence. Okay, Okay, this is also correct, but आते हैं इस पे। The ratio of nominal GDP to real GDP is called GDP deflator. Okay, the ratio of real GDP to nominal GDP is called GDP deflator. ये एक अच्छा क्वेश्चन है, कैसे? क्योंकि इसमें जो दो स्टेटमेंट आई हैं ये आपको कंफ्यूज कर सकती हैं। अदरवाइज ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। And second statement, if the GDP of a country is rising the welfare may not rise as a consequence. Yes, this is correct, because GDP किस चीज़ का इंडिकेटर है? ये टॉपिक है economic growth versus economic development से। जीडीपी ग्रोथ का इंडिकेटर है बट डेवलपमेंट का नहीं। डेवलपमेंट होती है एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट, जहां पर सिर्फ नंबर्स या इंडिकेटर्स नहीं बढ़ रहे, एक्चुअली में ह्यूमन की जो लाइफ है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, राइट, ह्यूमन की जो लाइफ, जो एक पॉसिबल लाइफ होती है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट होती है जिसके अंदर सारे के सारे फैक्टर्स, ह्यूमन की हेल्थ, राइट, सोशल कैपिटल पर ज़्यादा फोकस होता है इसके अंदर कि लाइक जो ह्यूमन डेवलपमेंट होनी चाहिए इसके अंदर सिर्फ, अ, पैसे नहीं बढ़ने चाहिए, एक्चुअली में आपको, अ, बंदों की लाइफ को एक अच्छी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, अच्छा लाइफ का, अ, सारे के सारे जो पॉसिबिलिटीज होते हैं, प्रोविजंस होते हैं, वो अच्छे होते दिखते हैं। That is development. So this statement is also correct, right. तो जो 1 एंड 2 आर करेक्ट, तो जैसे ये करेक्ट होते हैं आपके पास दो ही ऑप्शन बचेंगे, 1 2 एंड 3 ओनली एंड 1 2 एंड 4 ओनली। तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि जीडीपी डिफ्लेटर क्या चीज़ है। Okay, so now GDP deflator is nominal GDP upon real GDP, nominal GDP upon real GDP, right, into 100. This is GDP deflator. And so according to the options, the correct answer is 3. So that will be A, 1, 2 and 3 only, right? So nominal GDP is, uh, sorry, GDP deflator is nominal GDP upon real GDP into 100, right? Okay, next. अब नॉमिनल जीडीपी क्या होता है, रियल जीडीपी क्या होता है, sir just stay connected with us, ये सारी चीज़ें कवर हो जाएंगी आपकी, राइट। अभी के लिए आपको पता होना चाहिए जीडीपी डिफ्लेटर की वैल्यू क्या है, nominal GDP upon real GDP into 100, alright. So next, आपको अभी ना बेसिकली प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने का फंडा क्या है कि आपको ये पता लगे कौन से टॉपिक्स बहुत ज़्यादा रेलिवेंट है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको वो चीज़ समझ में आनी चाहिए क्वेश्चंस कहाँ से पूछे जा रहे हैं, राइट। अब आपको तभी दिखाया जा रहा है एक मॉनेटरी पॉलिसी, तभी रेपो रेट का क्वेश्चन आया है, इकोनॉमिक प्लानिंग, तभी 5 ईयर प्लान से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस आते रहते हैं। जीडीपी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टॉपिक है ये अपने एग्जाम के लिए, इससे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रिकरिंग है जीडीपी से रिलेटेड। ओके, सो आपको अभी वो एनालाइज करने की टॉपिक्स कौन कौन से इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी बार बार आते रहेंगे, इनसे रिलेटेड एमसीक्यूज भी आपके आगे आते रहेंगे, don't worry. Next, disguised unemployment is said to occur. अब डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट क्या होती है ये पता होना चाहिए। डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट होती है कि फॉर इसको एग्जाम्पल से समझते हैं कि एक फार्म है, राइट, एक लैंड खेत है जिसके अंदर फार जितनी प्रोड्यूसर कितनी वर्कर्स की ज़रूरत है, लेट से 5 वर्कर की ज़रूरत है उसमें काम करने की, ठीक है, 5 वर्कर इनफ है, they can actually utilise, दे पूरा कंप्लीट यूटिलाइज कर सकते हैं उस लैंड को, और वहाँ से जितना एफिशिएंटली जितना मैक्सिमम आउटपुट आ सकता है they can definitely get it out of it.
सो लेट्स से कि पाँच की जगह उसके अंदर हम दस बंदों को एम्प्लॉय कर दें तो क्या कुछ प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होएगी? So the answer is no, क्योंकि जितना प्रोडक्शन पाँच बंदे कर रहे हैं वो मैक्सिमम आउटपुट जनरेट कर रहे हैं, तो और आउटपुट नहीं जनरेट हो पाएगा उसके बाद भी, राइट। सो जो पाँच बंदे उन्होंने एक्स्ट्रा हायर करे उस लैंड के लिए, जो एक्स्ट्रा एम्प्लॉय करे, those will be actually unemployed, but उनको दिख नहीं रहा होगा कि वो अनएम्प्लॉयड है बिकॉज उनकी प्रोडक्टिविटी जीरो है। तो जो भी पाँच बंदों को प्रोड्यूस निकल के आएगा वहाँ से उनको कुछ नहीं मिल रहा होगा, एक्स्ट्रा कुछ जनरेट ही नहीं कर रहे। So that is the reason कि it is called as disguised unemployment. उनको दिख नहीं रहा होता, उनके अकॉर्डिंग वो एम्प्लॉयड है बिकॉज वो उनको दिख रहा है कि वो खेत में काम कर रहे हैं, बट एक्चुअली में वो कोई काम नहीं कर रहे। तो that is the reason it is disguise. Disguise होता है छुपा हुआ, right, hidden. So I hope आपको समझ में आया होगा डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट क्या होती है। इसीलिए वजह से इसमें बोलते हैं कि मार्जिनल प्रोडक्टिविटी क्या होती है, इसके अंदर जीरो होती है। डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट के अंदर मार्जिनल प्रोडक्टिविटी भी क्या होती है अपनी, zero. Marginal productivity is also zero. इसका मतलब यही होता है कि भाई एक्स्ट्रा इनपुट ही नहीं दे पा रहे तो प्रोडक्टिविटी कहाँ से आ जाएगी। एक्स्ट्रा प्रोडक्टिविटी जीरो है। मार्जिनल प्रोडक्टिविटी ये समझ लो कि आप एक्स्ट्रा प्रोडक्टिविटी कुछ निकल के आएगी तो नो, दैट इज जीरो। कितने बंदे इंप्लॉय करते रहो आप और। सो, अब ऑप्शंस पे आते हैं। Demand for labour declines compared to its supply for demographic reasons, okay. Demand for labour reduces because of a seasonal swing, okay. More labour is engaged in an occupation than optimally required, yes this is correct. Jobs get reduced because of a negative business cycle, no, right, this is cyclic unemployment basically. So the correct option for this question is option number 3. अभी आपको एग्जाम्पल से ही बताया था, वही क्वेश्चन में वही प्रोवाइडेड है आपके। तो यहाँ से पता लगता है कि अनएम्प्लॉयमेंट एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये सिर्फ एक क्वेश्चन नहीं आया हुआ, कई सारे क्वेश्चन इससे आए हुए हैं। This was one of the question, right, this is one of the question, but unemployment से भी बहुत क्वेश्चन आते रहते हैं। This is also an important topic for you to prepare, right. Next, see, disguised unemployment is a kind of unemployment in which there are people who are visibly employed but are actually unemployed. This situation is also known as hidden, hidden unemployment. In such a situation, more people are engaged in the work than required, right? यही हमने समझा है अभी। तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी कि what is disguised unemployment. Okay, next, the central nodal agency, the central nodal agency for implementing price support operations for commercial crops is, right? Price support operations commercial crops के लिए कौन सी सेंट्रल नोडल एजेंसी है यहाँ पर? यहाँ पर जो माइंडेड जो पोर्शन है आपके सामने वो है कमर्शियल क्रॉप्स, इस पर ध्यान देने वाला है, राइट। प्राइस सपोर्ट ऑपरेशंस के लिए ऑप्शन है आपके सामने एफसीआई, नाबार्ड, ट्राइफेड और नेफेड।
Right? चार ऑप्शन हैं आपके आगे, FCI, NABARD, TRIFED and NAFED. And the correct answer for this question is option number 4, that is NAFED, right? I hope आपको एफसीआई लग रहा होगा। आप आई आई एम श्योर कि आपको एफसीआई का करेक्ट आंसर लग रहा होगा, बट वो एक्चुअली नोडल एजेंसी नहीं है, वो वेयर हाउसेस प्रोवाइड कर रही है कि जहाँ पर आप स्टोर कर सकते हो, बट जो नोडल एजेंसी जो इंप्लीमेंट कर रही है एक्चुअली वो नेफेड है। So National Agricultural Cooperative Marketing Federation of India Limited, ये नेफेड की फुल फॉर्म है। It is an organisation of marketing cooperative for agriculture produce in India under Ministry of Agriculture, Government of India. आपको इसकी फुल फॉर्म भी याद रखनी है, एग्जाम में डेफिनेटली आपसे पूछी जा सकती है कि National Agricultural Cooperative Marketing Federation of India, this is the full form of NAFED. इसको रिमेंबर करेंगे, तभी मैंने हाईलाइट किया है नेफेड की फुल फॉर्म को। इंपॉर्टेंट है आपसे, कौन से मिनिस्ट्री के अंडर है ये बॉडी? मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंडर है, राइट। ये इंप्लीमेंटिंग एजेंसी है किसकी? प्राइस सपोर्ट ऑपरेशन की, जो एमएसपी जो रिजीम है अपनी, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, राइट, और जो पीडीएस के थ्रू भी सिस्टम मिलते हैं। सो ये दो चीज़ें हैं, दोनों इंपॉर्टेंट है। एग्रीकल्चर एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, स्पेशली एचसीएस के लिए तो, बिकॉज हरियाणा के अंदर एग्रीकल्चर की बहुत इंपॉर्टेंस है। सो एग्रीकल्चर को अच्छे से प्रिपेयर करना है, यहाँ से यही पता लगता है कि कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है अपने लिए, एग्रीकल्चर। सो एग्रीकल्चर को अच्छे से प्रिपेयर करेंगे, right. Do prepare agriculture very well. जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं आपको लिखवाता जा रहा हूँ ना, इन सब पे सेपरेट क्वेश्चंस भी आएंगे और विद टाइम लेक्चर्स भी आएंगे। So just stay connected with us, ये सारे के सारे रेलिवेंट टॉपिक्स आपके कवर हो जाएंगे and I can guarantee you that. But what you need to do, you need to be connected with us, you need to share, you need to follow us, right. आपको अगर वीडियोस वाली प्लीज़ लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, कुछ भी आपको डाउट होता है कमेंट में लिख सकते हैं। And I will really appreciate if you share our videos as well, right. So just keep supporting abhipedia, we are there with you, right. Abhipedia and Abhimanyu IAS both are there with you. You just keep need to, uh, follow these things that are we are telling you. Okay, next. Which plan was also known as the Rao and Manmohan plan? Rao and Manmohan plan, कौन से 5 ईयर प्लान को, कौन से 5 ईयर प्लान को राव एंड मनमोहन प्लान भी कहा जाता है? ऑप्शंस हैं आपके, first the 8th plan, then the 9th plan, 10th plan and the 12th plan. ये चार ऑप्शन है आपके आगे, 8th plan, 9th plan, 10th plan and the 12th plan. इनमें से किसको राव एंड मनमोहन प्लान कहा जाता है? See, I am telling you 5 year plan बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मतलब planning as such. 5 year plan is a part of the planning section of economy. आपके सिलेबस का पार्ट है इकोनॉमिक प्लानिंग।
You yourself we see बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से बनते रहते हैं इकोनॉमिक प्लानिंग से। आपके सामने दूसरा क्वेश्चन ले आया मैं अभी से ही, right. So Rao and Manmohan plan किस प्लान को बोला जाता था? Correct answer is option number 1, which is the eighth plan. Eighth plan जो था उसको राव एंड मनमोहन प्लान किया जाता था। Why? The eighth five year plan can be called as Rao and Manmohan plan. This was the reform period and the following took place during the reform period. In the eighth five year plan, growth rate achieved was 6.8% against the target of 5 and 6 plan, right? So eighth five year plan को बोला जाता है राव एंड मनमोहन प्लान। ये कहीं ना कहीं सक्सीड भी हुआ था ये प्लान, जो टारगेट थे वो अचीव हो गए थे। Okay, next the WTO, important bodies ऐसे ही इंटरनेशनल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो जितनी भी इंटरनेशनल बॉडीज है, सिर्फ डब्ल्यूटीओ नहीं, अपनी और भी बॉडीज हैं, आपकी आसियान है, ADB, right, new development bank, बड़े सारी हैं वो सारे के सारी, ब्रिक्स बैंक, मतलब ब्रिक्स बैंक अपना एनडीबी हो गया, राइट। तो WTO, World Bank, IMF, all these are very important. इनसे काफ़ी सारे क्वेश्चंस आते रहते हैं, इनसे रिलेटेड कोई टॉपिक भी चल रहा है करंट अफेयर में तो वो भी आपके लिए रेलिवेंट है। So the WTO was founded in Geneva in which year? Option है first January 1994, then first January 1995, then 96 और 1993, right? And the correct answer for this question is option number 2, that is 1st January 1995. So the WTO officially commercial commenced on 1st January 1995 under the Marrakesh Agreement, Marrakesh Agreement, sorry, Marrakesh Agreement signed by 124 nations on 15th April 1994, replacing the General Agreement on Tariff and Trade. GATT, पहले WTO GATT की फॉर्म में था, उसको रिप्लेस करके उसको फाइनल WTO बना दिया गया था। और GATT कब बना था? 1948 के अंदर, after the world war basically. So WTO is very very important. एक ब्रेटन वुड एग्रीमेंट के अंदर ये बॉडी बोली जाती है। तो WTO से रिलेटेड कोई भी चीज़ आ रही है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड कुछ भी न्यूज़ में है तो वो आपके लिए रेलिवेंट है, उसको अच्छे से प्रिपेयर करना बनता है, राइट। सी नेक्स्ट, अब आपसे मैच द फॉलोइंग पूछे हैं कि which of the above are correctly matched. यहाँ पर आपके सामने स्कीम्स है और उन स्कीम्स के बारे में थोड़ी उनकी डिस्क्रिप्शन है, आपको बताने कौन कौन सी सही है इसमें से। ऑप्शन है फर्स्ट आपका, ये वाला क्वेश्चन मैंने इसलिए डाला है तो जस्ट टू शो कि गवर्नमेंट स्कीम्स बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। Government schemes are very important, इससे काफ़ी सारे क्वेश्चंस आते रहते हैं, तो गवर्नमेंट स्कीम्स को अच्छे से प्रिपेयर करना है। Okay, so first FAME India scheme, right? FAME India scheme to promote environment friendly vehicles, yes this is correct. Then PM Vikas Pahal scheme, right, to promote development in the villages of north east, okay देखते हैं। Then Nishtha, national initiative for holistic progress for school heads and teachers, okay. Pradhan Mantri Saubhagya Yojana, right to electricity to the poor and deprived, yes this is correct. See ये दो जो स्कीम्स हैं अपनी, ये बहुत ही फेमस स्कीम्स है, दैट इज द रीजन खाली इसमें पहले फोकस करते हैं, फर्स्ट और फोर, तो 1 एंड 4 आर करेक्ट। अगर आपको सिर्फ इतना ही पता है ना तो आपका आंसर आ जाएगा डी।
right? Because every सारे की सारी स्कीम बिल्कुल करेक्टली मैच्ड है। निष्ठा भी सही है, पीएम विकास पहल स्कीम भी सही है, everything is correctly match. So the correct option is 1, 2, 3 and 4, right? So Bhagya scheme बहुत फेमस स्कीम है, फेम इंडिया स्कीम बहुत अभी भी रेलिवेंट है आपके लिए। फेम इंडिया स्कीम इस साल वाले एग्जाम के लिए भी रेलिवेंट है, इक्वली रेलिवेंट है। सौभाग्य स्कीम भी रेलिवेंट है। So these were, this was the question. Now let's move on to the next question. Which of the following statements are true about the India Post Payment Bank, IPPB? India Post Payment Bank से रिलेटेड कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है? First option, <clears throat> IPPB was set up in 2016. See, India Post Payment Bank ये एक पेमेंट बैंक है। यहाँ से आपको क्या पता लगेगा? Money and banking. So banking related questions are also very important. Banking related questions भी आते रहते हैं, बेसिक्स ऑफ बैंकिंग से भी, current affair related to banking questions आपसे पूछे जाते हैं। आपको यहाँ से ये पता लगेगा किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, right? So first is IPPB was set up in 2016. Okay, IPPB got incorporated as a public limited company with 100% government of India equity under the Department of Post. Okay. Post Office Saving Bank products primarily focus on encouraging digital payments and remittance, whereas IPPB primarily aim at savings. Okay. इस क्वेश्चन को करने का तरीका ही बताएंगे थोड़ा आपको। Services launched by IPPB include life and general insurance, digital life certificates, domestic money transfer. Okay, अब यहाँ पर आप एक बार थर्ड स्टेटमेंट फोकस करो। Post office savings bank products primarily focus on encouraging digital payments, no, and where remittances whereas IPPB primarily savings, no. ये एक्चुअली इंटरचेंज है। पेमेंट बैंक का फोकस होता है बेसिकली डिजिटल पेमेंट्स और रेमिटेंसेस के ऊपर, वेयर एज अपना पोस्ट ऑफिस सेविंग्स बैंक तो प्रॉपर एक कमर्शियल बैंक है जिसका फोकस बेसिकली सेविंग्स के ऊपर होगा। तो जैसी थर्ड स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट होएगी, आपके सामने आंसर आ जाएगा 1, 2 एंड 4, राइट? बिकॉज और वैसे बट, बट अब जो क्वेश्चंस आने लगे हैं वहां पर एलिमिनेशन कहीं ना कहीं हट गया, तो आपको इस वे को अगर अटेम्प्ट कर सकते हो, क्वेश्चन आपसे ये अलाउ कर रहा है आपको लॉजिकल एलिमिनेशन के लिए, then go for it. But आपको सारे के सारे स्टेटमेंट पता होनी चाहिए। So IPPB was set up in 2016, yes, this is correct. It got incorporated public limited, yes, this is also correct. 100% government के अंडर है ये एकदम, right? और services, yes, these all services are there under IPPB, so this is also correct. So option is 1, 2 and 4. Now let's move on to the last question of the day. Okay, again repo rate और SLR से, see that is why I am telling you, questions आपको रिपीट होते दिखेंगे, पैटर्न जरूर दिखेगा एक। यहाँ पर फिर से अब रेपो रेट के ऊपर क्वेश्चन आ गया एक। ओके, और सॉरी ये तो आई गेस, uh, सेम क्वेश्चन ही रिपीट हो गया। Okay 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 okay, see ये क्वेश्चन आपका 2019 में फिर से जो ये क्वेश्चन है यहाँ पर मई 22 दे रखा है ना आपको। ओके, ये क्वेश्चन आई बाय मिस्टेक दोबारा रिपीट हो गया, don't worry, in the next video I will bring the other question, the correct question, but till now, but this was all for today.
This is all for today. I want to show you one thing, right? अगर आपको अभ्यास के अलावा एक फुल फ्लेज कोर्स चाहिए, स्पेशली अपने HCS Prelims के लिए, तो we have a wonderful option for you. Abhimanyu IAS has already launched an HCS Prelims batch exclusively dedicated to prelims. एक 75 डेज कोर्स है आपका, because we are considering exam अपना 11 फरवरी को है according to the official notification. So we have make a plan accordingly, जिसके अंदर आपकी फुल preparation कराई जाएगी प्रीलिम्स की, आपकी सारी की सारी लाइव कोर्सेज चलेंगी। Just look at this, you will be getting offline classes, online classes, C SAT classes, आपको PDF, notes, proper test series मिलेगी पूरी। And the biggest thing you will be getting is the mentorship, जहाँ पर आपको एक प्रॉपर गाइडेंस मिल रही होगी कि आप कभी भी अपने ट्रैक से ना भटको और आपकी preparation एक सही डायरेक्शन में चलती रहे, राइट। ये everything will be available to you, one stop solution आपको प्रीलिम्स के लिए। 75 डेज का कोर्स है जहाँ पर कंप्लीट प्रीलिम्स की कवरेज हो जाएगी। You do not need to go anywhere else once you are once you have registered in this course, and the fees for this course will be 35,000. And you can call on to the, for, uh, any query. If you have any query regarding this batch, you can call on to our support number. नीचे सपोर्ट नंबर प्रोवाइडेड है, रजिस्ट्रेशन लिंक भी हमने प्रोवाइड कर रखा है, उस पर क्लिक करके आप इस कोर्स के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। You can join in this course and if you have any query you can call on to the support number, right. हमारी फैकल्टी ने पूरी जी जान लगा रखी है आपके लिए, राइट। हमारी पूरी एक्सपीरियंस फैकल्टी ने 25 साल से ज़्यादा एक्सपीरियंस है abhimanu IAS को, वो ऐसे तो आया नहीं है। We are already able to get more than 2200 plus selection in various state PCS examinations and HCS is one of them. So this will tell, this tells all about the testimony of our institute. And so with this, I wish you all good luck for your future endeavors. Until our next video, take care and bye-bye. Thank you.